GoFirst के दिवालिया होने से बैंकों और बाकी एयरलाइंस पर क्या असर हुआ? Adani Group को लेंडर्स से क्या राहत मिली? किस कंपनी को खरीदने के लिए अंबानी और अदानी एक बार फिर एक दूसरे के आमने-सामने आए? KM Birla के बोर्ड पर वापस आने से Voda-Idea को क्या फायदा हुआ? इन सब के अलावा और भी बहुत सारी खबरें हैं जिन पर आज के एपिसोड में फोकस होगा। नमस्कार, Corporate Central में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं संदीप ग्रोवर और सबसे पहले बात करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर की। एयरलाइन सेक्टर में एक और कंपनी डूबने की कगार पर पहुंच गई है। वाडिया ग्रुप की एयरलाइन कंपनी gofirst ने दिवालिया होने के लिए नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल यानी एनसीएलटी में अर्जी दी है। भारी कर्ज के बोझ की वजह से कंपनी बड़े घाटे का सामना कर रही है और डिफॉल्ट की भी आशंका बढ़ गई है। ऊपर से इंजन की खराबी के कारण कंपनी के 28 विमान ग्राउंडेड खड़े हैं जो कि आधी से भी ज्यादा संख्या के बराबर हैं। और इसी के मद्देनजर gofirst ने दिवालिया होने के लिए खुद से आवेदन किया है। अप्रैल अंत तक gofirst पर 6,512 करोड़ रुपए का कर्ज था और वित्त वर्ष 2022 में कंपनी ने 1804 करोड़ रुपए का सालाना घाटा झेला था। इस बीच कंपनी ने 5 मई तक अपनी सभी उड़ानों पर रोक लगा दी है। उड़ानें रद्द करने पर एविएशन रेगुलेटर डीजीसीए ने कारण बताओ नोटिस जारी किया है कंपनी को। gofirst को कर्ज देने वालों ने कंपनी के एयरक्राफ्ट को जब्त करने का नोटिस भेजा है। इस मामले में 4 मई यानी गुरुवार को एनसीएलटी सुनवाई करने के लिए तैयार हो गया है। मंगलवार को gofirst के दिवालिया होने की खबर आने से बुधवार को कंपनी के कर्ज देने वाले बैंकों के साथ साथ बॉम्बे बर्मा के शेयर में पौने छह फीसदी की गिरावट देखने को मिली। बॉम्बे बर्मा की gofirst में करीब तैंतीस फीसदी हिस्सेदारी है। इसके अलावा बैंकों की बात करें तो जिनका एक्सपोजर है इस कंपनी में, उसमें सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का पंद्रह सौ बासठ करोड़ रुपए का एक्सपोजर है। बैंक ऑफ बड़ौदा ने चौदह सौ तीस रुपए के, तीस करोड़ रुपए के आसपास का कर्ज इस कंपनी को दे रखा है। आईडीबीआई बैंक का करीब उनसठ करोड़ रुपए के आसपास का एक्सपोजर है और उसके साथ साथ डॉइश बैंक और एक्सिस बैंक, इन्होंने भी इस कंपनी को कर्ज दे रखा है। Central bank of India, bank of Baroda और आईडीबीआई बैंक की अगर हम बात करें तो इन तीनों शेयरों में बुधवार के सेशन में दो से पांच फीसदी की गिरावट के साथ क्लोजिंग देखने को मिली थी। gofirst के दिवालिया होने का एक दूसरा पहलू भी है, वो ये कि स्पाइसजेट और इंडिगो जैसी बाकी एयरलाइन कंपनियों को फायदा होगा और हवाई किराए में बढ़ोतरी हो सकती है। ब्रोकर्स इंडिगो के शेयर को लेकर काफी बुलिश हैं। बैंक ऑफ अमेरिका ने खरीदारी की राय बरकरार रखी है शेयर पर और सत्ताईस सौ रुपए का लक्ष्य दिया है। वहीं क्रेडिट स्विस ने आउट परफॉर्म की रेटिंग दी है और चौबीस सौ पचास रुपए का लक्ष्य दिया है। इंडिगो के शेयर ने बुधवार को बाईस सौ छत्तीस रुपए पचानवे पैसे की बावन हफ्ते की नई ऊंचाई को छुआ और पौने पांच फीसदी की मजबूती लेकर बंद हुआ था। दूसरी खबर, Adani Group को अपने लेंडर्स यानी कर्जदाताओं से बड़ी राहत मिली है। लेंडर्स ने ग्रुप को अंबुजा सीमेंट और एसीसी के अधिग्रहण के लिए उठाए गए करीब साढ़े चार अरब डॉलर के कर्ज को वापस करने के लिए 12 से 18 महीने की मोहलत मिल गई है, यानी कि अब Adani Group के पास कर्ज को लौटाने के लिए ज्यादा समय होगा। हालाँकि ग्रुप की ओर से इस कर्ज का कुछ हिस्सा तय अवधि से पहले लौटाया जा चुका है, जिसके बारे में हमने आपको Corporate Central के बीते शुक्रवार यानी 28 अप्रैल के एपिसोड में जानकारी दी थी। हमने आपको बताया था कि ग्रुप ने होलसिम के सीमेंट कारोबार को खरीदने के लिए जो कर्ज लिया था उसमें से करीब 20 करोड़ डॉलर के कर्ज का भुगतान समय से पहले कर दिया गया है। Adani Group ने पिछले साल करीब 10 अरब डॉलर में अंबुजा सीमेंट और एसीसी सीमेंट को खरीदा था और उसके लिए विदेशी बैंकों से करीब साढ़े चार अरब डॉलर का कर्ज उठाया था। तीसरी खबर, मुकेश अंबानी और गौतम अदानी एक बार फिर एक दूसरे के आमने-सामने आ गए हैं और इस बार इन दोनों बड़े कॉर्पोरेट घरानों के आमने-सामने के आने के पीछे की वजह है गुजरात की दिवालिया कंपनी भद्रेश्वर विद्युत। पावर जनरेशन सेक्टर से ये तीसरी कंपनी है जिसको लेकर इन दोनों घरानों ने अपनी दिलचस्पी जाहिर की है। इससे पहले इन दोनों ने एसकेएस पावर और लैंको अमरकंटक के लिए रेजोल्यूशन प्लान जमा किए थे, पर बाद में अपनी बोलियां वापस ले ली थी। भद्रेश्वर विद्युत को खरीदने के लिए कुल 14 कंपनियों ने रुचि दिखाई है, जिस, जिसकी कच्छ गुजरात में 150 मेगावाट की पावर जनरेशन से जुड़ी दो इकाइयां हैं। इन कंपनियों में मुकेश अंबानी की कंपनी आरआईएल, Adani Group की अदानी पावर के अलावा टॉरेंट पावर, वेदांता और जिंदल पावर के नाम शामिल हैं। भद्रेश्वर विद्युत के रेजोल्यूशन प्रोफेशनल यानी आरपी ने कुल तीन हजार चार सौ तिरसठ करोड़ रुपए के क्लेम दाखिल किए हैं, जिनमें से फाइनेंशियल क्रेडिटर्स के 2,936 करोड़ रुपए के क्लेम हैं। अक्टूबर 2022 में एसबीआई की अर्जी के बाद इस कंपनी के खिलाफ दिवालिया प्रक्रिया शुरू की गई थी। चौथी खबर, इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस ने म्यूचुअल फंड कारोबार में अपना पूरा हिस्सा बेचने की प्रक्रिया पूरी कर ली है। म्यूचुअल फंड कारोबार Indiabulls asset management company limited और इंडिया बुल्स ट्रस्टी कंपनी लिमिटेड के जरिए किया जा रहा था। यह हिस्सा बिक्री नेक्स्ट बिलियन टेक्नोलॉजी को की जा रही है, जो कि ग्रो ग्रुप का हिस्सा है। दोनों कंपनियों के बीच 175 करोड़ बासठ लाख रुपए की रकम में यह सौदा तय हुआ है। इस हिस्सा बिक्री को लेकर इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस को सारी रेगुलेटरी यानी नियामक मंजूरियां मिल चुकी हैं और इस सौदे को पूरा करने की क्लोजिंग डेट 3 मई 2023 तय की गई है। शायद बाजार को इस डील की भनक मंगलवार को ही लगी थी, इसीलिए मंगलवार 2 मई को शेयर पांच फीसदी से ज्यादा की बढ़त लेकर बंद हुआ था। पांचवी खबर, गोदरेज कंज्यूमर प्रोडक्ट्स लिमिटेड यानी जीसीपीएल की नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स या एनसीडीज के जरिए 5000 करोड़ रुपए तक की रकम जुटाने की योजना है। रकम जुटाने का प्रस्ताव 10 मई को होने वाली बैठक में बोर्ड के सामने रखा जाएगा। 10 मई को कंपनी के चौथी तिमाही के नतीजे भी जारी होंगे और माना जा रहा है कि रेमंड के साथ हुई डील भी उसी दिन ही पूरी हो सकती है। गौरतलब है कि पिछले हफ्ते कंपनी ने 2825 करोड़ रुपए की रकम में रेमंड के कंज्यूमर केयर कारोबार को खरीदने का ऐलान किया था। इस डील में पार्क एवेन्यू और कामासूत्रा कॉन्डम्स नाम के दो ब्रांड शामिल हैं। इस डील के जरिए जीसीपीएल की सेक्सुअल वेलनेस कैटेगरी में एंट्री होगी। छठी खबर, देश की दूसरी सबसे बड़ी टेलीकॉम कंपनी भारती एयरटेल ने मंगलवार को अपने श्रीलंका के कारोबार भारती एयरटेल लंका को डायलॉग एक्साटिया के साथ जोड़ने या फिर मर्ज करने की घोषणा की है। डायलॉग एक्साटिया मलेशिया के multinational telecommunications conglomerate Axiata group की सहयोगी कंपनी है और श्रीलंका में टेलीकॉम सेवाएं मुहैया कराने वाली सबसे बड़ी कंपनी है। इस मर्जर के बाद बनी नई कंपनी श्रीलंका की सबसे बड़ी टेलीकॉम कंपनी होगी। भारती एयरटेल लंका ने 2009 में श्रीलंका में अपना कारोबार शुरू किया था और इस मर्जर के जरिए भारती एयरटेल को श्रीलंका में बड़े ग्राहक बेस के एक्सेस के साथ साथ डायलॉग एग्जैटिया में भी हिस्सेदारी मिलेगी। सातवीं खबर, टेलीकॉम सेक्टर को लेकर बुधवार को तीन बड़ी खबरें आई हैं। पहली ये कि टेलीकॉम रेगुलेटर ट्राई ने देश की ब्रॉडकास्टिंग और केबल इंडस्ट्री को इंफ्रास्ट्रक्चर का दर्जा देने की सिफारिश की है। इंफ्रास्ट्रक्चर का दर्जा मिलने से बैंकों से सस्ते लोन मिलेंगे क्योंकि ये इंडस्ट्री प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग का हिस्सा बन जाएगी। ट्राई ने यह सिफारिश सूचना प्रसारण मंत्रालय को सौंपी है। टेलीकॉम सेक्टर में ईज ऑफ डूइंग को बढ़ावा देने के लिए ट्राई ने यह प्रस्ताव दिया है। दूसरी खबर यह है कि KM Birla की ओर से Voda-Idea के बोर्ड पर वापसी के बाद बैंक इस कंपनी को लोन देने पर दोबारा विचार कर रहे हैं। इस तरह बैंकों की ओर से कंपनी को चार साल से लोन ना देने की हिचक खत्म होती नजर आ रही है। माना जा रहा है कि बैंकों का KM Birla की Voda-Idea के बोर्ड पर वापसी में बड़ा योगदान रहा है। तीसरी खबर यह है कि दूरसंचार विभाग यानी डीओटी के साथ चल रहे रिलायंस जियो के एक विवाद में कंपनी को ट्राई से बड़ी राहत मिली है। दूरसंचार विभाग और रिलायंस जियो के बीच शेयर्ड स्पेक्ट्रम पर लगने वाले स्पेक्ट्रम यूसेज चार्जेस यानी एसओसी स्पेक्ट्रम इस्तेमाल के शुल्क को लेकर विवाद था, जिसमें ट्राई ने रिलायंस जियो के पक्ष को मान लिया है। तो ये था कॉर्पोरेट से जुड़ा आज का बड़ा अपडेट। अब बात करते हैं मार्केट की और कुछ ऐसे शेयरों पर नजर डालते हैं जिनमें आज जबरदस्त एक्शन देखने को मिला और उसके पीछे की वजह भी समझ लेते हैं। पहला शेयर है भंसाली इंजीनियरिंग पॉलीमर्स का, जिसमें बुधवार को साढ़े पंद्रह परसेंट तक का उछाल देखने को मिला। इसकी वजह है कंपनी की ओर से की गई चौदह मई को होने वाली बोर्ड बैठक की घोषणा। अब इस बोर्ड बैठक में ऐसा क्या खास है? दरअसल इस बोर्ड बैठक में कंपनी के चौथी तिमाही के नतीजे जारी करने पर बोर्ड फैसला लेगा और नतीजों के साथ साथ बोनस शेयर जारी करने पर भी विचार होगा। सितंबर 2007 से लेकर अक्टूबर 2022 तक कंपनी का डिविडेंड देने का लंबा ट्रैक रिकॉर्ड है जो हमें बीएसई की वेबसाइट पर नजर आता है। पर इस कंपनी ने पिछले 16 साल के लिस्टिंग इतिहास में आज तक कभी भी बोनस शेयर की घोषणा नहीं की है। यानी अगर 14 मई को बोर्ड बोनस शेयर जारी करने पर फैसला लेता है तो ये पहला बोनस इश्यू हुआ कंपनी की ओर से। शायद यही कारण है कि स्टॉक में इतना एक्साइटमेंट बुधवार के सेशन में देखने को मिला। दूसरी खबर, वित्त वर्ष 2023 की चौथी तिमाही में एग्रोकेमिकल्स और फार्मास्यूटिकल इंटरमीडिएट्स बनाने वाली गोदरेज ग्रुप की कंपनी एस्टेक लाइफ साइंसेस के नतीजे बेहद निराशाजनक रहे हैं। चौथी तिमाही में कंपनी की बिक्री साल दर साल तिरपन पॉइंट तीन फीसदी घटकर एक सौ सत्ताईस करोड़ रुपए पर रही है। तिमाही के दौरान कंपनी के कामकाजी मार्जिन में भी भारी कमी आई है। कंपनी के मार्जिन चौबीस फीसदी से घटकर चार पॉइंट तीन फीसदी पर रह गए हैं। दरअसल कंपनी को इस तिमाही में दोहरी मार पड़ी है। एक तरफ रियलाइजेशंस में कमी हुई है तो दूसरी तरफ इनपुट कॉस्ट यानी लागत ऊंची रही है, जिससे मार्जिन पर गहरा असर पड़ा है। और सबसे बड़ी निराशा है मुनाफे का आंकड़ा। चौथी तिमाही में कंपनी मुनाफे से घाटे में आ गई है। पिछले साल की चौथी तिमाही में कंपनी को तिरालीस करोड़ रुपए का मुनाफा हुआ था, उसके मुकाबले इस बार की तिमाही में पांच करोड़ रुपए का घाटा हुआ है। रियलाइजेशन में कमी के साथ साथ कंपनी के कुछ प्रमुख एंटरप्राइज प्रोडक्ट्स की मांग भी सुस्त रही है। भारत समेत कुछ प्रमुख एक्सपोर्ट्स मार्केट्स में इन्वेंट्रीज बढ़ी हैं, जिससे डिमांड सप्लाई की स्थिति का संतुलन बिगड़ा है और कुछ प्रमुख उत्पादों की कीमतों में भी कमी हुई है। कुल मिलाकर खराब नतीजों के चलते बुधवार को शेयर में दस फीसदी से ज़्यादा की गिरावट देखने को मिली थी। हालाँकि क्लोजिंग साढ़े तीन फीसदी की मजबूती के साथ हुई, यानी दिन के निचले स्तरों से शेयर में जबरदस्त रिकवरी देखने को मिली थी। तीसरी खबर, भारत में लेड का उत्पादन करने वाली बड़ी कंपनियों में से एक और दिग्गज निवेशक आशीष कचोलिया के पोर्टफोलियो में हिस्से वाली कंपनी ग्रेविटा इंडिया के शेयर में बुधवार को ग्यारह फीसदी से ज्यादा का उछाल देखने को मिला और इसी के चलते शेयर ने दिन के दौरान पाँच सौ सड़सठ रुपये तीस पैसे का बावन हफ्ते का नया उच्चतम स्तर भी छुआ है। वजह है नतीजे और डिविडेंड की घोषणा। बोर्ड ने चार रुपये पैंतीस पैसे के डिविडेंड का ऐलान किया है। नतीजों की बात करें तो चौथी तिमाही में कंपनी की कंसोलिडेटेड आय छह सौ छियासठ करोड़ रुपए से सोलह फीसदी बढ़कर सात सौ बहत्तर करोड़ रुपए पर रही। इस दौरान कंपनी का मुनाफा इकतालीस पॉइंट तीन करोड़ रुपए से चौवन पॉइंट चार फीसदी बढ़कर तिरसठ पॉइंट आठ करोड़ रुपए पर रहा। अबिडा यानी कामकाजी मुनाफा साल दर साल सत्रह फीसदी बढ़कर पिचासी करोड़ रुपए पर रहा और कामकाजी मार्जिन ग्यारह पॉइंट तीन पाँच फीसदी पर रहे हैं, जो कि जीरो पॉइंट थ्री नाइन फीसदी की बढ़ोतरी है। चौथी खबर, small cap IT company Sasken Technologies का शेयर बुधवार को गिरावट के साथ बंद हुआ। दिन के दौरान शेयर में साढ़े आठ फीसदी तक की गिरावट देखने को मिली थी। वजह है चौथी तिमाही के कमजोर नतीजे। कंसोलिडेटेड आधार पर चौथी तिमाही में कंपनी की बिक्री साल दर साल एक सौ नौ पॉइंट दो करोड़ रुपए से पांच पॉइंट आठ फीसदी गिरकर एक सौ तीन करोड़ रुपए के आसपास रही। इस दौरान कारोबारी मुनाफा पैंतीस पॉइंट छह करोड़ रुपए से छत्तीस पॉइंट छह फीसदी घटकर बाईस पॉइंट छह करोड़ रुपए पर रहा और मुनाफा छब्बीस पॉइंट नौ करोड़ रुपए से छत्तीस पॉइंट पांच फीसदी घटकर सत्रह पॉइंट एक करोड़ रुपए पर रहा है। तिमाही दर तिमाही देखेंगे तो नतीजे और भी कमजोर नजर आएंगे। कंपनी का मुनाफा इकतीस पॉइंट तीन करोड़ से घटकर सत्रह पॉइंट एक करोड़ रहा, जो कि पैंतालीस पॉइंट चार फीसदी की गिरावट है और बिक्री तिमाही दर तिमाही एक सौ बाईस पॉइंट आठ करोड़ रुपए से सोलह पॉइंट दो फीसदी गिरकर एक सौ दो पॉइंट नौ करोड़ रुपए पर रही है। तो Corporate Central में आज के लिए बस इतना ही। वक्त है आपसे इजाजत लेने का, लेकिन चलते चलते आपको बताते हैं कि कल के बाजार पर कौन से ऐसे अहम इवेंट्स और ट्रिगर्स हैं जो असर डाल सकते हैं। सबसे पहले अगर देखें तो तीन मई के बाजार बंद होने के बाद फेड बैठक का फैसला आने वाला है। दो दिवसीय बैठक है जिसका फैसला बुधवार रात को आएगा और उसके ऊपर चार मई यानी कि गुरुवार को भारतीय बाजार और दुनिया भर के बाजार रिएक्ट करते हुए दिखेंगे। चार मई गुरुवार की बात करें तो नतीजों में निफ्टी की दो बड़ी कंपनियां जिनके नतीजे आएंगे, जिसमें H D F C limited, Hero Motor और उसके साथ साथ अदानी एंटरप्राइजेस के नतीजे भी जारी होंगे। Adani Group से ही अदानी पोर्ट्स के नतीजे भी आएंगे, TVS motor, Tata power, Dabur, इन सब कंपनियों के नतीजे आएंगे जिसका बाजार के ऊपर इंपैक्ट देखना काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। बीईएमएल लैंड एसेट्स, इसके ऊपर भी नजर रखिए क्योंकि ये टी टू टी से ट्रांसफर होगा। कोई भी कंपनी जब रीलिस्ट होती है, आ, कोई भी डीमर्जर के बाद जब किसी कंपनी का वापस कारोबार शुरू होता है शेयर बाजार में, तो उसे दस दिन के लिए टी टू टी सेगमेंट में रखा जाता है। लिस्टिंग के बाद दस दिन पूरे हो चुके हैं और कल इसमें रेगुलर ट्रेडिंग शुरू होगी, यानी कि ये टी टू टी से बाहर आएगा और रेगुलर सेगमेंट में ट्रेडिंग शुरू होती हुई दिखेगी। एस्ट्रा माइक्रो की भी बोर्ड बैठक है जिसमें क्यूआईपी का इशू प्राइस तय किया जाएगा। इस पर बोर्ड बैठक होने वाली है, क्या प्राइस आता है उसके हिसाब से शेयर पर असर देखना काफी इंपॉर्टेंट होगा। ब्लू स्टार की बोर्ड बैठक है, नतीजे तो जारी होंगे कंपनी की ओर से, उसके साथ साथ बोनस इशू के ऊपर भी बोर्ड विचार करेगा। क्या रेशो आती है बोनस की, क्या फैसला लिया जाता है, इसके हिसाब से ब्लू स्टार का स्टॉक भी कल के लिए काफ़ी अहम रहेगा ट्रेडिंग में। और ग्लोबल ट्रिगर्स की बात करें तो काफ़ी सारे अहम ग्लोबल ट्रिगर्स भी हैं, जिसमें ईसीबी बैठक होने वाली है, उसमें ब्याज दरें बढ़ाने को कैसा फैसला आता है, क्या कमेंट्री आती है ईसीबी की, ये देखना बहुत इंपॉर्टेंट होगा। यूएस के कुछ आंकड़े आएंगे जिसमें जॉबलेस क्लेम्स यानी कि बेरोजगारी दावा के आंकड़े जारी होंगे। तीन दिन की छुट्टी के बाद चीन के बाजार पहली बार खुलेंगे, वहां पे किस तरह का असर देखने को मिलता है वो भी देखना बहुत इंपॉर्टेंट होगा। और जापान के बाजार तीन से पाँच मई तक यानी तीन दिन के लिए बंद है, तो चार मई को भी जापान के बाजार में कारोबार नहीं होगा। ये एशियन मार्केट के लिहाज से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसी के साथ वक्त हो गया है Corporate Central को समेटने का। उम्मीद है आपको Corporate Central का आज का एपिसोड पसंद आया होगा और इससे आपको कॉर्पोरेट जगत का और बाजार का पूरा दिन भर का हाल पता चल गया होगा। तो कल आपसे इसी समय फिर से मुलाकात होगी नई खबरों के साथ, नए अपडेट्स के साथ। तब तक आप देखते रहिए Money9। नमस्कार, शुभ रात्रि।